नवरात्री के नौवे दिन माता सिध्धिदात्री की पूजा की जाती है। व्यक्ति की सभी मनुकामनाएं पूर्ण होती है। माता सिध्धिदात्री की आराधना हमारी अंतरात्मा को दिवेता और पवितरता से परिपूर्ण करती है। तथा हमें सतकर्म करने की प्रेणा देती है। मा की आराधना से हमारे अंदर ऐसी शक्ति का संचार होता है जिससे हम तृष्णा वो वासनाओं को नियंतरित करने में सफल रहते हैं। तथा जीवन में संतुष्टी की अनुभूती करते हैं। आज के दिन मा दुर्गा के सिद्धिदात्री रूप की उपासना से हमारी अनियंतरित महत्वा कांक्षाओं की पूर्ती होती है। नवरात्री में सभी देवियों को प्रसन किये बिना माता सिद्धिदात्री की प्राप्ती नहीं की जा सकती है। शेश कारिक्रम नौ दिन नौरात्र के है। शेश कर रहे हैं और मा की साधना सकती स्वरूपा का ये विशेश पकवाड़ा चल लाहा है। ये दो बार आता है पहला तो जैसा कि पंडित जी इसके पहले भी कारिक्रम में हम आपको बताते चले हैं। कि चैतर नौरात्र होता है और शारदी नौरात्र होता है। आज हम आखिरी दिन नौमी का दिन है मा से ददात्री को पूझेंगे और अर्चना वंदना करेंगे। हर बार की तरह इस बार भी हमारे साथ मौझे है हमारे स्टीडियो में पंडित दिलीब जी से मिलेंगे। अब अब सभी लोगों को नौ दिन-ौ रातरी के इस महा एपिसोड में आप सभी लोगों का स्वागत है मैं आचारे पंडित दिलीव जी महराच चित्रकूर धाम से जैसा कि आपने प्रश्न किया कि निरंतर विक्ति नौ दिन तक भगवान मा भगवती की पूजा करता है और पूजा करने के बाद नौ दिन उसका पूजन कैसे करना चाहिए तो बहुत अच्छा सारगर्वित आपक स्कारी genau का फूजन करने का विधान होता है 12-13 वर्के रजस्वला bridge करना होती में नहीं रहे जाती है वह सीवरला के रूप में होते यह डाशाम आप सभी लोग 5 वर्स और 11 वर्स के कंठवान करें यह जो नव दूरगां है नव दूरगा का जो हमने पाध किया पूजन किया ब्रत किया उपवास किया जो भी दान धर्म किया तो वास्तों में इसका जो भी सारा फ़ल है वो एक जगई कथा हो और वह कौन सी जगाई कठा हुआ नवम सिध्ध दात्री चा यानि नवमी जो रात्री होती है वो बड़े बड़े सिध्धी जनों की रात्री होती है चाहे बगला मुखी हो चाहे दुर्गा सबस्वती हो चाहे महाकाली की साधना हो चाहे भोले नात की साधना हो आज का दिन यह जो नवम दिन है यह बहुत ही गूढ दिन होता है आज के दिन संपूर्ण फल की प्राप्ति हम सब लोगों को प्राप्त होती है कहां तक बतावें नवग्रह के सताय हुए भी जो मनुष्य आज माभगवती के स्रीचर्णों में प्रणाम करते हैं वास्तों में उन्हें मा प्राप्त्तों के ऊपर एक एक जायफल रखने के बाद उन पान के पत्तों में नव दीपक छोटे-छोटे के रखें एक एक का सिक्का रख दें इस प्रकार से मा भगवती सिध्यदात्री का पूजन किया जाता है यदि हो सके तो ब्राम्मण घर से कोई पांच वर्स आठ वर्स अथवा नौ वर्स की कन्या हो तो उनको नौ कन्याओं को वहाँ पर बैठाने का विधान होता है इस प्रकार से यदि हम इन समस्त भगवती के श्री चरणों में प्रणाम करते हुए नौ दुर्गाओं का पूजन करते हैं तो वास्तों में हमारी हर दिन हम पूजा अर्चना करते हैं तो आज आखरी दिन नवे दिन सद्धात्री मा की जब बात आती है तो ये कहता है कि लोग कहते हैं हमारी ऐसी पद्धती भी है कि नौ कन्याओं का जैसे आपने अभी जखर किया तो कन्याओं का यहाँ पे अगर पूजन और उन्हें जो क कन्या खिलाने की बात कही जाती है इसके पीछे का कुछ अगर कथा है या कुछ एतिहास है तो अगर हमारे दर्शकों को बताएंगे जो युवा पीड़ी है मेरा एक ही तात पर इसका रिक्रम से है कि हमारे जो बुजर्ग है जो हमारी पीड़ी सनातनी पंधत के चले आ रहे ह उनको तो पता है लेकिन हमारे युवा जो लोग है उनको भी जानकारी होनी चाहिए कि आखिरे नौ दुर्गा की पूजर्ग किसले के जाती है और यह कन्या आपने जैसा कि बताया कि 11 साल तक की कन्याओं का भोग कराय जाता है तो इसके पीछे का विशेष क्या है यह वास तो नौ कन्याओं का प्रचलन आज से नहीं बहुत पुराने समय से चला आ रहा है आपने गोरक नात का नाम सुना होगा मचंदर नात का नाम सुना होगा भैरो नात का नाम सुना होगा यह पध्धती तभी से हमारी चली आ रही है माभगवती ने हमारे उपर उपकार इसलि रच्छा कैसे की जाए तो माभगवती के स्री चर्णों में इंद्र यम बरुन इत्यादी सब लोग एकत्रित हो करके माभगवती को प्रणाम किया नमन किया और जब नमन किया तो नमन कर ही रहे थे कि वहाँ पर हम सभी लोगों के पितामह सिर्व ब्रम्हा जी आ गए ब्रम्हा जी को इंद्रे ने देखा तो प्रणाम किया बोले पितामह कौन सा ऐसा उपाय किया जाए कि हमें समस्ति स्रिष्टीवासिओं का कल्यान हो सके ब्रम्भा जी ने कहा कि कोई बात नहीं चलो हम लोग नारायन का पूजन करते हैं नारायन का ध्यान करते हैं और नारायन का ध्यान किया गया तो भक्तों वहाँ पर नारायन भी आ गये नारायन करेंगे और महा काल का आवहन किया गया भक्तों कि 도 तीन देवताओं का जो समावेश हुआ वहाँ पर एक टेज का पुंज के निक parenthिकम निक बड़ा और समस्त देविषर देवताद Boss ईक एक वहाँ jsbooks हैं फीच्टिति हो गया कोई साधहारन सेरी नहीं थी बंदैनु और इस प्रकार से गर्जना करने लगी से पर सवार है और उनका से करता हुआ दाड़े मार रहा है तो तीनों लोकों में उसके सब्द कहीं समान ही पा रहे हैं माभगवती सिंग पर विद्यमान हो करके उनके सरीर सिर के उपर जो एक मुकुट लगा था वह आकास मार्ग को रेखांकि कर रही थी ऐसा लग रहा था मानो माभगवती के उस कार धनुष बन रहा हो माभगवती का वह प्रले का लिन सवरूप को देख करके इस परकार से माभगवती ने अपना वह्स स्वरूप लगवूप किया अर्थात छोटा किया महिषा सुर, महिमाने प्रत्यमी और सुर माने देवता है। जो पषिवी का सबसे बड़ा असुर्थ था वह जो कौन था प्रत्यमी असुर मर्यादा पुर्सोत्तम स्री राम ने मा की कृपा से लंका की उपर विजय की प्राप्ति पाई थी और मा भगवती जगत जन्नी सीता मैया को ले करके जब राम जी आए हैं तो आज वास्तों में यह विजया राम नौमी के नाम से जाना जाता है राम नौमी वास्तों में हमें हर प्रकार की मन की मनों कामनाओं की पूर्ति प्रदान करने वाला है यदि सत्रूं से विजय की प्राप्ति नहीं हो पा रही है यदि हमारे व्यापार में बहुत बड़ा नुक्सान होता जा रहा है तो वास्तों में भक्तों आज नवी रात्री को यानि नवे दिन माभगवती का पूजन करने से कंचकों को चूडियां कंचकों को कुमकुम दच्छिना मिठाई पूरी त्यारी देने से हमें संपूर्ण फल की प्राप्ति हो जाती है अब भला आप दो कि तो वास्तों में अंगर आई शक्ती की वाइसे अनंत तक मा का स्वरूप है मा की महिमा हैं हम उनका बखान जोत्ना भी करेंगे वह कम ही है पर गुरुजी एक सीज ये भी जाने की इक्षा है कि जो अलग अलग तरीके से पूजा अर्चना करते हैं मा के मंदर में जाते हैं हवन इत्याद ही होती है आज के दिन जैसा कि अगर जो व्योसाईक लोग हैं उनकी बारे में जानना चाहूं कई हमारे ऐसे दर्शक होंगे ज जो नौमी है दिन किस तरीके से जो अन्ह दिन तक मानने के पूजा अर्चना नहीं किये हैं आज पूजा अर्चना करने से बराबर का फल उन्हें कैसे प्राप्त होगा कि नवेद ध्वनिगर्जतानी जिस घर में कभी वेद मंत्रों के ध्वनिगर्जनाना होती हो नविप्रहपाद प्रक्षालनानी इस प्रकार से यदि हमने आठ दिन तक माभगवती का पूजन यजन इत्यादी नहीं किया तो कोई बात नहीं नवेद दिन आप करें किसी बेद पाठी ब्रामभण सुयोग ब्रामभण को आप अपने घर में लाकर के सांती पाठ को स्त्रवन करें सांती पाठ को स्त्रवन करने के बाद अगर तगर काले तिल जव इंद्र जव छाड छवीला चंदन कपूर कचरी इत्यादी ये सारी अग्रीमा भगवती के सामने सम्मुख रख देना चाहिए और संकल्प बध्धित तरीके से नौ ब्राम्भणों का पूजन करने से और नौ ब्राम्भणी पुत्री होनी चाहिए यदि उनका पूजन कर दिया जाए और उतनी समय सिर्फ दुर्गा सबस्वती का एक पाठ यद को जो हवन करने की आपने विधी बताई अगर वो सरल विधी बताते जिन से जो नौ दिन ब्रत करने वाली महिलाएं हैं चाहिए वो पुरुस हैं घर में परिवार के साथ में किस तरीके सामन करें और क्या कुछ विधी हो जिससे संपूर्ड फल और मा नवो देवी को मना सक खडगं चक्रगदे सुजाप परिखाम छूलंभु सुन्डिम सिरहा संखं संद धतें करेश्त्रिनयनाम सरवांग भू सावरताम नीलास माध्युतिमास्यपाद दसकाम सेवी महा कालिकाम या मास्तो स्वपिते हरो कमल जो हन्तों मधुम् केटेबं जैपारस चैनल के माध्यम से देश विदेश में देख रहे हमारे अनगिनित श्रोता बंदुओं मेरी माताएं और बहने बुजुर्ग साथियों जैसा कि हमाई तिवारी जी ने प्रस्ण किया कि वास्तों में हव हम होन के देशरण किया है आझ में हाउन के बारे में में ज्यादा समय नहीं है लेकिन फिर भी कम ईल्ग आए बशान बताने वाला हमारा हो AAA हवन अर्थात भगवान को उस भगवती को उस देवी को भोजन कराना होता है स्वा और हा स्वा में देवताओं का मुख खुल जाता है और हा में बंद हो जाता है इसलिए जिस प्रकार से एक माता अपने सिसु को और थात अपने बच्चे को थोड़ा-थोड़ा सा ग्रास लेकर के मुख में डालती हैं कि कहीं मेरे बच्चे के मुख में ज्यादा न चला जाए उसी प्रकार से हर यजमान को प्रतेक भक्त को चाहिए किम्रेगी मुद्रा मे माभगवती का एक-एक आहूती छोड़नी चाहिए आहूती किस चीज की बनानी चाहिए उसके वारे में हम आपको बताते हैं अगर तगर हमनसामागरी आजकल बनी बनाई आती हैं उसे सुद्ध देशी गाय के घी के द्वारा उसको मो लेना चाहिए सुद्ध आम की समिधा अर्थाताम की लकडी होना चाहिए और इस प्रकार से सुंदर वेदी का निर्मान कराना चाहिए वेदी का निर्मान कराने के बाद एक यजमान घी की आहूती डालें और यजमान की पत्नी सामगरी की आहूती डालें स्वाहा स्वाहा जरूर बोलें क्योंकि स्वाहा कहने से से सारे पाप नश्ट हो जाते हैं अब भला आप ही जरा कल्पना करो कि हमने नौ दिन तक जिसका पूजन किया और नौए दिन उसको बगएर कुछ खिलाए पिला यदि हम बिदा कर देंगे तो उस बिदा होने वाले विक्ति को कैसा लगेगा इसलिए पूड़ी हलुआ की क्रोनों ब्रहभांड अन करोणयों में से एक ब्रहमा के क gjतरों में देखा जा तो उसमें भी कोटी कोटी ब्रहंभांड उत्पन्द हो जाते हैं जिनकी धरम पतनी शयंभ अन्पूर्णा है उस नारायन को और जिसकी बहन सोयं लट्छमी हैं तो उसे हम क्या लच्श्मी अर भाव ना में भाव नहीं तो भाव से वेड़ा पार है तो माभगवती ये चढ़ावा ये चढ़ोतरी ये ढोंग ये तमासा की भूंकी नहीं है माभगवती तो वास्तों में भूंकी है तो सची सद्धा और सची भक्ति और निष्टा से माभगवती को प्रसंद किया जा सकता है अगर माभगवती फल फ्रूट मेवा मिस्ठान में प्रसंद होने लगती तो हम आप सब लोग 10-20-50 किलों ले जा करके चड़ा देते और अपने मन की कामनाओं की पूर्ती है तो माभगवती से कहते माभगवती वो कामना हमारी पूरी कर देती है ऐसा होता है क्या ऐसा कभी नहीं हो सकता है होगा जब ही जब आप माभगवती की भाव सहित भाव रहित नहीं भाव सहित पूजा करेंगे सची स्रद्धा से करेंगे नहीं वास्तों में ये लाखो लाखो रुपए का हमारा जो चड़ोत्री है, चड़ावा है, यह सब बेर्त हो जाता है, जब तक हमारे भाव सच्चे नहीं है, इसलिए माभगवती को भोग लगाने के बाद और उस दिन जिस दिन विदा करें माभगवती को, उस दिन पूरे बंधो बंधों के सहित इस प्रकार से करुण करंदन करना चा में आवें, यही मेरी कामना है, रो रो करके माभगवती को विदा करें, यानि दुखी मन से हस्ते हुए नहीं कि हमारे घर का कोई एक सदस सजा रहा है, इस प्रकार से अभीर और गुलाल माभगवती के उपर छिड़काओ करना चाहिए, और जो कलस में हम लोग खेत्री होत अपने तिजोडी पर रखें, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ जैपारस चैनल के माध्यम से, कि नव दिन नहीं भी इतने पाएगा, और आपके घर में न चमतकार हो, न चमतकार हो, तो मा को मा न कहना, क्योंकि कुपुत्र जायेता, क्वचिदा भी कुमाता, न भवत से, पुत्र कुपुत्र हो जाता है, लेकिन माता कभी कुमाता नहीं होती है। आज के दिन 5 साल या 7 साल, 9 साल, 11 साल जो भी हो गया है अगर वो ध्यापन करना चाहें उसके लिए क्या खुश विधी अपनानी चाहिए। आता है लेकिन इस ब्रत का समापन कैसे किया जाए इसके बारे में आपने इस दिर्ग सुत्रा तुभ्यमाद आये नमस्ति चायुधिने चनमो नमो वहा आपने बहुत अच्छा प्रस्न किया है मैं आपको बताना चाहूंगा कि वास्तों में जब तक किसी ब्रत का उद्यापन न किया जाए तो वह ब्रत का फल हमें प्राप्त नहीं होता है अगर कोई भक्त माभगवती के इस नवरात्री का उद्यापन करना चाहे तो आप उसके लिए एक डायरी में एक पेंट से जो है आप लिख लें आप लिख भी सकते हैं कि रोली कलावा चावल धो फल फोल मिठ इत्यादी यथोचिस सामग्रियों को एक अपने सामने एकत्रित कर देना चाहिए सुन्दर मंडब बनाना चाहिए मंडब के ऊपर मैं उसमें माभगवती श्री नवदुर्गा की मूर्ती रखनी चाहिए ध्यान रखें कि सेर का मुख कभी खुला नहीं होना चाहिए घर की है बालती है थाली लोटा गिलास चम्मच इमाम खाद सामग्री जो खाने पीने की जो भी सामग्री वस्तुएं होती हैं वह सभी को एक अत्रित करके श्री दुर्गा सबस्वती की नव पुस्तके लेना चाहिए गीता प्रिस्की बहुत सुन्दर और मार्मिक पुस्तके होत पूजन करके किसी आचारे को किसी अपने कुल पुरोहित को या किसी मानदान को उसे सामग्री को देने से हमें संपूर्ण फल की प्रात्ति हो जाती है और माभगवती की अपार कृपा होती है गुरुजी ने बहुत ही अच्छी तरीके से बताए कि किस तरीके से उध्याप की हम बात करते हैं तो अगर हम शाकले के सामने और आउती देने की इस्थिती में अगर हम आ गए हैं तो इस बार हमें आज आखरी दिन है मा नोदुर्गा से ये याचना करनी चाहिए ये वंदना करनी चाहिए कि है मा आज के दिन हम सनातन पद्धती के आधार पर संकल्प ले कि हमें जस तरीके से हमारा वैदिक काल रहा है हम उसी के आधार पर याचना संकल्प और अपनी जिम्मेदारी का उचत नर्वहन किस तरीके से करेंगे हम अपने बच्चों को परिवार में धर्म के प्रतिजागरुक करेंगे उन्हें हनुमान चालिसा या किसी भी चालिसा का पाठ करवाएंगे और उन्हें मंदिर में प्रणाम करना चाहिए आप भी आधुनी क्योंक से जुड़े रहिए लेकिन इसके साथ साथ हमारी जो परंपरा है हमारी जो संस्कृती है उससे भी हमें जुड़ना चाहिए दर्शकों नौ दिन तक गुरुजी आप लोगों के म बहुत बहुत धन्यवाद आप आये और जान करी दी सरवे भवन्तु सुखिनाहा सरवे संतु निरामयहा सरवे भद्राणि पस्यंति मापल दुख गात्भवेत ओम सांति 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 ही प्रधमं सैल पुत्री चाम दुतियं ब्रम्हजां चारणें तृतियं चंद्रघंटेति कुस्मांडेति चतुर्थकं पंचमं स्कंदमातेति सष्ठं कात्यायनीति चा सत्यमं कालरात्रीति महागोरीति चास्टमं नवं सिद्धिदात्री चा आप सभी दर्षकों को जै माता दी जै स्रीराधे हर हर महादेव जै पारस चैनल की तरप से आपको हिंदू सनातन नौवर्ष की बहुत बहुत सुभ कामनाएं जै माता की जै माता दी जै माता दी तरशकों नौदिन नौरात्र का कारिकरम आज यहीं पर समापत होता है और हम इसी तरीके से सनातन पद्धतियों पर जो तवहार आते हूं उस पर विशेज कारिकरम लाते रहते हैं आपको हमारा ये नौदिन नौरात्र कारिकरम कैसा लगा आप हमें फेस्बुक पर भी आप डाउलोड कर सकते हैं हमारा यह कारिक्रम कैसा लगा आपके प्रतक्रिया का हमें इंतजार रहेगा वहराल आज पर यही पर लेएंगे इजाज़त जै मातर जै मातर नवरातरी के नौवे दिन माता सिध्धिदातरी की पूजा की जाती है नवमी के दिन मा की पूजा करने के बाद नव दुर्गा का अनुष्ठान पूर्ण हो जाता है कहते हैं मा सिध्धिदातरी की आराधना करने से व्यक्ति को सभी प्रकार की सिध्धियां प्राप्त होती है और उसे सभी बुरे कर्मों से लड़ने की शक्ति मिलती है मा सिध्धिदातरी की आराधना से व्यक्ति की सभी मनुकामनाई पूर्ण होती है मा सिध्धिदातरी कमल के आसन पर विराजमान है तथा माता सिंग की सवारी करती है चार भुजाओं वाली माता सिध्धिदात्री के हाथों में कमल, शंक, गदा और सुदर्शन चक्र सुषोभित हैं, जो हमें बुरे कर्मों को छोड़ कर सद मार्ग पर चलनी की प्रेणा प्रदान करता है। मा की आराधना से हमारे अंदर ऐसी शक्ती का संचार होता है, जिससे हम तृषना वो वासनाओं को नियंतरित करने में सफल रहते हैं, तथा जीवन में संतुष्टी की अनुभूती करते हैं। आज के दिन मा दुर्गा के सिध्धिदातरी रूप की उपासना से हमारी अनियंतरित महत्वा कांक्षाओं की पूर्ती होती है। नवरातरी में सभी देवियों को प्रसन किये बिना माता सिध्धिदातरी की प्राप्ती नहीं की जा सकती है। झाल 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 झाल